सुप्रभात विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी घर पर अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो हम हिंदी का जो हमारा पाठ नंबर दो था, धाय माँ पन्ना, इसकी जो आपकी पहली दो वीडियोज़ है, आप उन्हें भी दोबारा देख सकते हैं ताकि आप इसके साथ दोबारा जुड़ सकें। तो आज जो हम जहाँ पर पहुँचे वहाँ से शुरू करेंगे। जो धाय माँ पन्ना होती है, वो क्या करती है? अंत में उदय सिंह अपने बेटे की बलि चढ़वा देते हैं वो, और वो क्या करती है? उदय सिंह को बचाकर उसे अंत में वो सरदार किसके पास जाती हैं? आशा शाह के पास जाती हैं। लेकिन आशा शाह उन्हें अपने पास रखने से इनकार कर देते हैं। तो आशा शाह की माँ होती है जो, वो उन्हें गुस्से में क्या कहती है, देखिए, जाओ डूब मरो चुल्लू भर पानी में। इतना कहकर वह वीर माता सिसक सिसक कर रोने लगी। वो कहती है कि लानत है तुम जिसके पिताजी के हमारे ऊपर इतने, हमारे ऊपर इतने उपकार हैं, तुम उन्हें ही रखने से, उसके पुत्र को रखने से इनकार कर रहे हो। और वो ये बात कहकर क्या है, सिसक सिसक कर रोने लगती है। अब आशा शाह से रहा ना गया तो उन्हें कुछ शर्म आने लगी। उसने माता के चरणों में गिरकर प्रतिज्ञा की कि जब तक मेरे शरीर में रक्त की एक बूंद भी है, वो क्या बात कहते हैं कि जब तक मैं जीऊँगा, यानी मेरे शरीर में रक्त की केवल अगर एक बूंद भी है, तब तक मैं कुमार उदय सिंह की रक्षा करूँगा। यह सुनकर माता का हृदय गदगद हो गया, यानी खुशी से भर गया। उसने अपने पुत्र को आशीर्वाद दिया और खुशी से वो क्या करती है, अपने पुत्र को आशीर्वाद देती है। उदय सिंह का बचपन सरदार आशा शाह के पास ही बीता। सोलह वर्ष के बाद चित्तौड़ की जनता को पता लग गया कि उदय सिंह जीवित है। उदय सिंह क्या है, सोलह साल तक सरदार आशा शाह के पास ही रहे और बाद में चित्तौड़ के थे वो। उदय सिंह कहाँ के थे? चित्तौड़ के थे। वहाँ के लोगों को सोलह साल पता, सोलह साल के बाद पता चला कि क्या है, उदय सिंह जीवित है। उसी समय बड़े-बड़े सरदारों ने उदय सिंह को बड़ी धूमधाम से चित्तौड़ की राजगद्दी पर बिठाया। तब उन्हें चित्तौड़ की जो राजगद्दी थी, राजा की गद्दी यानी राजगद्दी, उस पर बिठाया गया। वीर माँ धाय पन्ना देवी यह दिन देखने के लिए जीवित थी और जो वी धाय माँ पन्ना थी वो भी क्या थी, जीवित थी। इस अवसर पर इस त्यागमयी माता को राज्य की ओर से बड़ा सम्मान दिया गया। त्यागमयी माता तो थी जिन्होंने उदय सिंह का जीवन बचाने के लिए अपने पुत्र का बलिदान दे दिया, फिर उन्हें बहुत ही मान सम्मान दिया गया। और जब तक वो जीवित रही, उदय सिंह उनके चरणों की पवित्र धूलि ग्रहण करता रहा। जब तक धाय माँ पन्ना ज़िंदा रही, जीवित रही, तब तक उदय सिंह ने उनके चरणों को अपना सब कुछ मान लिया था। उसकी हर इच्छा का पालन भगवान की आज्ञा मानकर करता रहा। जो धाय माँ की इच्छा होती थी, वो उसकी हर इच्छा को ऐसे पूरा करता था जैसे भगवान की उसे कोई आज्ञा दी गई हो किसी कार्य की। तो आज ही हमारा पाठ नंबर दो हिंदी का क्या है, कंप्लीट हो चुका है। अब आप इसे एक बार पूरा पढ़कर देखिएगा और इसके आधार पर जो भी बुक वर्क आप फिल कर सकते हैं उसे फिल कीजिएगा। धन्यवाद।